Hello friends, welcome back to my channel. जो आज हम डिस्कस करेंगे वो HPSSC के प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चंस हैं उन्हें हम डिस्कस करेंगे। इसमें हम मेनली हर वीडियो में जो है अब at least ten to fifteen questions जो HPSSC के प्रीवियस ईयर पेपर में आए हैं उन्हें डिस्कस किया करेंगे। इसमें आज हम सबसे पहले जो है फिफ्टीन क्वेश्चन है वो इंडिया जीके के डिस्कस करने वाले हैं। इसमें हिस्ट्री की स्टार्ट हो रहा है। तो इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, which Mauryan king maintained relation with foreign powers for the first time. तो इसका जो वो राइट आंसर है वो चंद्रगुप्त मौर्य है, ऑप्शन डी। तो हम ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं, सी, सीधे से जो आंसर होगा उसे ही ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग उसे ही किया करेंगे। तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, the two important centres of Gupta sculpture were. Gupta मूर्तिकाल के दो महत्वपूर्ण केंद्र थे, मथुरा और सारनाथ। तो ऑप्शन बी जो है उसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन जो है, who among the following was not a celestial god in the Vedic period. निम्न में से कौन सा वैदिक काल का दिव्य देवता नहीं था? तो इंद्र, ऑप्शन सी जो उसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, who is known in history as a Darvesh king on account of his simple habits. इतिहास में कौन अपनी सरल आदतों की वजह से दरवेश राजा के नाम से जाना जाता था? तो ऑप्शन ए नसीरुद्दीन जो है उन्हें जाना जाता था। नेक्स्ट है, गुरु नानक के विचारों का सार किसमें पाया जाता है? तो जापाजी जो है ऑप्शन सी जो है उसमें पाया जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, शिवाजी के बाद गोरिल्ला युद्ध रणनीति का सबसे महान प्रतिपादक माना जाता है। तो शिवाजी के बाद बाजीराव वन को जो है माना जाता है, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और नेक्स्ट है, इंदुलेखा एटीन एटी नाइन का लेखक कौन है? तो इसका जो लेखक है वो चंद्र मेनन, ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारतीय संघ किस साल में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में विलीन हुआ? तो 1886 में विलीन हुआ था, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा महाद्वीप गोंडवालैंड का भाग नहीं था? तो इसमें यूरोप जो है वो गोंडवालैंड का पार्ट नहीं था, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, प्राणी, वनस्पति और अन्य सूक्ष्म जीवों की जीवाश्म पाई जाती है। तो इस सेडिमेंट्री अवसादी जो रॉक्स होती हैं, चट्टान, उनमें पाई जाती है, तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो मो निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो नाइट्रोजन जो ऑप्शन ए है वो इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स एक क्वेश्चन रह गया है पिछला वाला, हम कर लेते हैं उसे। निम्न में से कौन सी अवधि हवाएं अल नीनो से प्रभावित हैं? तो मानसून जो है वो ऑप्शन बी वो इसका राइट आंसर होगा। तो हम नेक्स्ट देखते हैं, सखालिन द्वीप किसका भाग है? तो ये सखालिन जो द्वीप है ये रशिया का भाग है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट ही क्वेश्चन, नाथुला दर्रा कहाँ स्थित है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत पेपर में पूछा गया है। ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर होगा, सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य से गोदावरी नदी नहीं गुजरती है? तो गुजरा-, गुजरात से गोदावरी नदी नहीं जाती है, तो ऑप्शन डी जो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस कोटि के जंगल का भारत में सबसे ज़्यादा विस्तार है? तो पर्णपाती वन जो डिसीडियस फॉरेस्ट है उनका सबसे ज़्यादा है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत उच्च तीव्रता वाली सिंचाई पाई जाती है? तो गंगा यमुना दोआब में जो है वेरी हाई इंटेंसिटी इरिगेशन पाई जाते हैं, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोराड़ी तापीय परियोजना किस विद्युत आपूर्ति करती है? तो ये महाराष्ट्र को पावर सप्लाई करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 139, the force due to magnet is, चुंबकीय बल होता है वेरिएबल फोर्स। तो इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है the penetrating power is maximum in, तो एक गामा जो रेज है उनमें पेनिट्रेटिंग पावर मैक्सिमम होती है, ऑप्शन बी जो है इसका वो राइट आंसर होगा। तो फ्रेंड्स मेरे भी चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें, मैं ऐसे ही HPSSC के जो प्रीवियस ईयर हैं उन्हें लेके आता रहूँगा। Thank you.